नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है chamatkari totke में। आपको बताते हैं पान के पत्ते के कुछ उपाय जिन्हें आजमा कर जीवन में धन, सुख, समृद्धि, सफलता, उन्नति और शांति प्राप्त कर पाएंगे। मान्यताओं के अनुसार किसी भी शुभ कार्य से पहले पूजा पाठ के दौरान पान के पत्ते के जरिए भगवान का नमन किया जाता है। स्कंद पुराण के हिसाब से देवताओं और समुद्र मंथन के समय पान के पत्ते का प्रयोग किया गया था। यही वजह है कि पूजा में पान के पत्ते का इस्तेमाल किया जाता है। तो दोस्तों, मंगलवार या शनिवार के दिन हनुमान जी को अच्छे से बनाया हुआ एक बीड़ा अर्पित करें। यह आपकी सभी तरह की मनोकामनाएं पूर्ण करेगा। बीड़ा का मतलब होता है आप किसी कार्य को करने का बीड़ा उठाते हैं और हनुमान जी आपके लिए ये बीड़ा उठाएंगे। मंगलवार या शनिवार के दिन हनुमान जी को विशेष पान चढ़ाएं। इस दिन तेल, बेसन और उड़द के आटे से बनाई हुई हनुमान जी की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा करके तेल और घी का दीपक जलाएं। विधिवत पूजन कर पुआ मिठाई का भोग लगाएं। इसके बाद 27 पान के पत्ते, गुलकंद, सौंफ, मुख शुद्धि की चीजें लेकर इनका बीड़ा बनाएं और हनुमान जी को अर्पित करें। दोस्तों, इस पान में केवल 5 चीजें डालें: कत्था, गुलकंद, सौंफ, खोपरे का बूरा और सुमन कतरी। पान बनवाते समय इस बात का ध्यान रखें कि उसमें चूना, सुपारी ना हो। साथ ही ये पान तंबाकू लगे हाथ से ना बनाएं। हनुमान जी का विधि विधान से पूजन करें, हनुमान जी को अर्पण करें। साथ ही प्रार्थना करें कि हे हनुमान जी, आपको मैं ये मीठा रस भरा पान अर्पण कर रही हूँ। इस मीठे पान की तरह आप मेरा जीवन भी रसीला कर दीजिए, मिठास से भर दीजिए। हनुमान जी की कृपा से कुछ ही दिनों में आपकी हर समस्या दूर हो जाएगी। दोस्तों, दूसरा टोटका है पान का दान। तांबुल अर्थात पान होता है। पान का दान करने से मनुष्य पापों से छुटकारा पाता है। पान खाने से पाप होता है। ये पाप पान यानी कि तांबुल दान करने से नष्ट हो जाता है। तीसरा टोटका है नजर दोष के लिए। पान का पत्ता नकारात्मक ऊर्जा को दूर करता है, सकारात्मक ऊर्जा को बढ़ाता है। इसीलिए नजर लगे व्यक्ति को पान में गुलाब की 7 पंखुड़ियां रखकर खिला दें। चौथा उपाय है भगवान शिव के लिए। ये बहुत कम लोग जानते हैं कि भगवान शिव को भी पान अर्पित किया जाता है। भगवान शिव को विशेष पान अर्पित किया जाए तो हर तरह की मनोकामना पूर्ण होती है। इस विशेष पान में कत्था, गुलकंद, सौंफ, खोपरे का बूरा और सुमन कतरी डाल दें। महादेव का पूजन कर नैवेद्य के बाद उनको पान अर्पण करें। पांचवा उपाय है कि अगर आपको लगता है कि किसी ने आपके ऊपर तांत्रिक क्रिया की है और आपकी दुकान बांध दी है तो शनिवार की सुबह 5 पीपल के पत्ते, 8 पान के साबुत डंडीदार पत्ते लेकर उन्हें एक ही धागे में पिरोकर दुकान में पूर्व की तरफ बांध दें। कम से कम 5 शनिवार तक ऐसा करें। पुराने पत्तों को नदी या कुएं में बहा दें। इस उपाय से आपकी बिक्री बढ़ने लगेगी। छठा उपाय, सुबह स्नान कर घर के देवालय या गणेश जी के मंदिर में जाकर मूर्ति के सामने पान के पत्ते पर सिंदूर में घी मिलाकर कुमकुम से रंगे चावल से स्वास्तिक बनाएं। अब उस पर कलावा यानी कि लाल नाड़े में एक सुपारी लपेट कर रख दें। श्री गणेश स्वरूप इसे माना जाता है। इस सुपारी की पूजा अच्छे से करेंगे तो मंगलकारी रहेगा। अगर आप अपना रुका हुआ काम पूरा करना चाहते हैं तो रविवार को पान का पत्ता लेकर घर से बाहर निकले। रुके हुए सभी कार्य पूरे हो जाएंगे। और दोस्तों, अंत में है पति के प्रेम के लिए। शुक्ल पक्ष की शुरुआत में एक पान का पत्ता लें, उस पर चंदन और केसर का पाउडर मिलाकर रखें। फिर दुर्गा माता के सामने बैठकर दुर्गा स्तुति में से चंडी स्रोत का पाठ तिरालीस दिन तक करें। पान का पत्ता रोज नया लें। रोज प्रयोग किए गए पान के पत्ते को अलग किसी स्थान पर रखें। तिरालीस दिन के बाद उन पान के पत्तों को जल प्रवाहित कर दें। चंडी पाठ करने के बाद चंदन और केसर पान के पत्ते पर रखा था, उसका तिलक अपने माथे पर लगाकर पति के सामने जाएं। इस उपाय से पति का प्रेम आप पर बना रहेगा। तो दोस्तों, ये तो थे पान के पत्ते के कुछ अचूक उपाय जिन्हें करने से आप भी अपने जीवन में सुख और मंगल को बुला सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, जुड़े रहें chamatkari totke के साथ।